हलो नमस्कार दोस्तों हमारे जानल पे आप सभी का फीर से सागत आज हम सीट्रेट की मैथेमेडिक्स में लॉज आप इंडासेस यानि घातांक की नियम पढ़ेंगे तो इस घातांक की नियम पर पिछले वर्ष चार प्रश्न पुचे गए थे तो देखेंगे घातांक की निय अंक हो तो संख्या की घात कहते है यानि एक्सपरांट जैसे 20 की पाच गुणा करने पर 20th विस की पाच बेना कीए 2, 20, 20 विस की 1 गात पढ़ते है आगे देखीए जिसले क्या에 को न बारगुना करें तो इसे a रेश्ट्य lotta ये लिखा एट रेष्ट सेवन को साथ घातांक आठ पड़ेंगे अत्वा आठ की घात साथ पड़ेंगे गातांके नियम समान आधार की भिन्न भिन्न घाते जुड़ जाती है तथा जबकि संक्याओं की परस्पर गुना हो समान आधार की भिन्न भिन्न घाते घड़ जाती है जबकि संक्याओं का यू भाजन हो किसी आधार की घात दी हो तो घातों की परस्पर गुना हो जाती है नीचे उदारन दिया है ए रेस्टी यम ब्राकेट क्लोज रेस्टी यन इकोल टू ए रेस्टी यम एंटी यन जैसे एट रेस्टी टू रेस्टी फाइव इस पर गुना हो चिगे और आट रेस्टा घातांक 10 हो गया है दो गुनला पाच बरबर दस आगे अगलानियम क्या है अलग-अलग आदारों के गुनन फल पर लगी कोई घात प्रत्यक आदार पर लग जाती है इसके बराबर क्या होगा A रेस्टी अन इंटू B रेस्टी अन अगलानियम अलग-अलग आदारों के युवाजन पर लगी कोई घात प्रत्यक आदार पर लग जाती है A divided by B रेस्टी अन इकोल टू A रेस्टी अन इकोल टू A रेस्टी अन हो चुका है अब देखी अगला नियम क्या है किसी संक्या की शुन्य घात कामान सदय वह एक होता है यानि जैसे क्या दिया है हमको A रेस्टी जिरो इकोल टू वान यदि आधार संक्या बराबर हो तो गाते भी बराबर होगी A रेस्टी अन बराबर A रेस्टी अन तो यम बराबर यन है यदि आधार संक्या बराबर हो तो गात भी बराबर होता है अगला नियम क्या है यदि समान आधार की घाते परस्पर समान हो तो आधार की परस्पर बराबर होते है एरेश्टुयम बराबर भी रेश्टुयम हो तो ए बराबर भी यदि भाजेक के रूप में किसी संक्या की घात धनात्मक है तो संक्या को अंश्च के रूप में परिवर यह दिवाजक के रूप में किसी संक्या की घात धनात्मक हो जाती है या एरेस्टू मायनस न का इकॉल टू क्या दिया है एडिया एडिवाइड्स एरेस्टू मायनस न बराबर एरेस्टू यान तो इस व्यूडियो को लाइक करें और कमेंट करें धन्यवाद